Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा केबल knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो 20 के मल्टीपल से होंगे, यानी कि 20 Fande 20 Fande. और लास्ट में आपको 6 Fande एक्स्ट्रा रखने होंगे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और 2 Fande एस स्टिच के लिए होंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये 12 रो का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर 28 Fande लिए हैं, 20 Fande इसके पैटर्न के हिसाब से लिए हैं, प्लस 6 Fande एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए। तो 26 Fande हो गए, 2 Fande एस स्टिच के, तो टोटल 28 Fande हो गए। नीचे से बेस देने के लिए 2 रो उल्टे फंदों के साथ निकालनी है। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे लाएंगे। हम 17 Fande 2 उल्टे 2 सीधे बुनेंगे, 2 Fande उल्टे, 1 2, 2 Fande सीधे, 1 2, तो 4 Fande हो गए। फिर 2 Fande उल्टे, 1 2 6, 2 Fande सीधे, 1 2 8, 2 Fande उल्टे, 1 2 10, 2 Fande सीधे, 1 2 12, 2 Fande उल्टे, 1 2 14, 2 Fande सीधे, 1 2 16 और एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, जाई डाली, बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाया और 17 Fande 2 उल्टे 2 सीधे बनाए, 2 4 6 8 10 12 14 16 17। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में 6 Fande बचेंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, 2 Fande उल्टे, 1 2, ऐसे सीधा बना लेंगे। पहली रो कंप्लीट हो गई है, दूसरी रो रॉन्ग साइड। इस रो में दो जो सीधे Fande हैं वो सीधे बनेंगे, उल्टे Fande उल्टे, जाली वाले Fande उल्टे बनाएंगे। तो सभी जो रॉन्ग साइड रो होंगी, उल्टी रो, वो सेम ही बनेगी जैसे हम इसकी दूसरी रो बनाएंगे। ऐसे स्लिप करेंगे तो 2 Fande सीधे, 1 2, 2 Fande उल्टे, 1 2, फिर से 2 Fande सीधे, दो फंदे उल्टे। तो देखिए ऐसे ही इस सारी रो को बना लेंगे। दो फंदे सीधे, ये सीधे हैं, इनको सीधा बुन लेंगे। दो फंदे उल्टे, इनको उल्टा बुन लेंगे। तो सभी इसकी उल्टी side, wrong side rows same ही बनाएंगे। दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे हैं, उल्टे बना लेंगे। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, स्टिच उल्टा। तो देखिए ये हमारी तीसरी रो है और सीधी साइड है। इसको हम फिर से सेम रो पहले की तरह ही बनाएंगे, लेकिन इसका जो हमने साइड में केबल डाली है इसमें थोड़ा सा डिफरेंस रहेगा। तो एक बार इस साइड में इस केबल की जाली बनेगी, एक बार इस साइड में बनेगी, तो बाकी सारा सेम ही रहेगा। तो देखिए कैसे करेंगे। थर्ड रो, तीसरी रो, सीधी साइड, ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पहली रो में हमने इस साइड में जाली डाली थी, अब दूसरी तीसरी रो में इस साइड में जाली डाली है। बस यही इसमें डिफरेंस रहेगा, बाकी सारा सेम ही बनेगा। तो हर बार इसको ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे, एक बार इस तरफ जाली, एक बार इस तरफ जाली डालेंगे। तो सत्रह फंदे फिर से दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे दो सीधे, चार दो उल्टे, छः दो सीधे, आठ दो उल्टे, दस दो सीधे, बारह दो उल्टे, चौदह दो सीधे, सोलह और एक फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा, जाली डाली, सत्रह फंदे दो उल्टे दो सीधे, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह सत्रह। फिर से पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, ऐसे सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो फिर से दूसरी रो की तरह ही बुनेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, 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 दो फंदे सीधे, दो उल्टे, सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, स्टिच उल्टा।
पांचवी रो है और सीधी साइड है, फिर से रो पहले की तरह ही बुनेंगे। एस टी स्लिप करेंगे, धागा आगे एक फंदा उल्टा। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से सत्रह फंदे, दो उल्टे दो सीधे, दो फंदे उल्टे, दो, दो फंदे सीधे, चार, दो फंदे उल्टे, छः, दो फंदे सीधे, आठ, दो फंदे उल्टे, दस, दो फंदे सीधे, बारह, दो फंदे उल्टे, चौदह, दो फंदे सीधे, सोलह, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा, फिर सत्रह फंदे, दो उल्टे दो सीधे, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, सत्रह। फिर से पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एस्टे सीधा। छठी row wrong side second row की तरह ही बुनेंगे, दूसरी रो की तरह ही एस्टे स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो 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 सीधे, स्टिच उल्टा। तो देखिए अब ये हमारी सातवीं रो है। एस्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास सोलह फंदे हैं, तो पहले हम आठ फंदे ट्विस्ट करेंगे लेफ़्ट टू राइट, इस तरफ से इस तरफ को, और आठ फंदे राइट टू लेफ़्ट इस तरफ से इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। तो पहले हम आठ फंदे ट्विस्ट करेंगे लेफ़्ट टू राइट। तो इसके लिए हम दूसरी नीडल लेंगे और पहले चार फंदे इस नीडल पर शिफ्ट करेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब इन फंदों को हम पीछे रखेंगे और आग, नेक्स्ट इसके चार फंदे जो हैं वो उल्टे हैं तो उल्टे बुनेंगे, सीधे हैं तो सीधे बुनेंगे। चार फंदे, एक फंदा उल्टा है उल्टा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे हो गए, एक फंदा उल्टा। तो चार फंदे हमने बुन लिए। अब पीछे वाले फंदे लेंगे और इनको भी उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, सीधे फंदे को सीधा। एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हमने आठ फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट कर दिए। अब आठ फंदे राइट टू लेफ़्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। तो चार फंदे नीडल पर लेंगे, दो, तीन, चार। अब इन फंदों को हम आगे की तरफ रखेंगे। पहले हमने इनको पीछे की तरफ रखा था, अब आगे की तरफ रखेंगे। और नेक्स्ट आगे वाले जो चार फंदे हैं उनको जैसे दिखाई देंगे उल्टे फंदे उल्टे बनाएंगे, सीधे फंदे सीधे। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। अब जो हमने आगे फंदे रखे थे इनको बुन लेंगे, उल्टा फंदा उल्टा बुन लेंगे, सीधा फंदा सीधा। तो एक फंदा उल्टा है, उल्टा बनाएंगे, दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। तो देखिए आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली और आठ फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट किए हैं और जैसे दिखाई दिए उल्टे फंदे उल्टे बुने, सीधे फंदे सीधे। फिर आठ फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट किए और उनको भी उल्टे फंदों को उल्टा बुना, सीधे फंदों को सीधा। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे। तो देखिए एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, ऐसे सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो सीधे फंदे सीधे और उल्टे फंदे उल्टे बना लेंगे। दूसरी रो की तरह ही हर बार बुनेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, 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 दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो फंदे सीधे, स्टिच उल्टा। तो देखिए नौवीं रो है और सीधी साइड है, फिर से रो पहले की तरह ही बुनेंगे। स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे। अब सत्रह फंदे, दो उल्टे दो सीधे, दो फंदे उल्टे, दो, दो फंदे सीधे, चार, दो फंदे उल्टे, छः, दो फंदे सीधे, आठ, दो फंदे उल्टे, दस, दो फंदे सीधे, बारह, दो फंदे उल्टे, चौदह, दो फंदे सीधे, सोलह, दो फंदे, सॉरी एक फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फं-, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा, फिर सत्रह फंदे, दो उल्टे दो सीधे, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, सत्रह। फिर से पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे। एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, ऐसे सीधा बना लेंगे। टेंथ रो रॉन्ग साइड, फिर से रो सेकंड की तरह ही बुनेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, स्टिच उल्टा। ग्यारहवीं रो सीधी साइड, रो थर्ड की तरह बुनेंगे, स्टिच स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे, फिर से सत्रह फंदे, दो उल्टे दो सीधे, दो फंदे उल्टे, दो, दो फंदे सीधे, चार, दो फंदे उल्टे, छः, दो फंदे सीधे, आठ, दो फंदे उल्टे, दस, दो फंदे सीधे, बारह, दो फंदे उल्टे, चौदह, दो फंदे सीधे, सोलह, एक फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा जाई डाली, सत्रह फंदे, दो उल्टे दो सीधे, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह सत्रह। फिर से पैटर्न रिपीट करते हो जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, ऐसे सीधा बना लेंगे। ग्यारहवीं रो कंप्लीट हो गई है। बारहवीं रो दो फंदे सीधे और दो उल्टे बनाएंगे, जैसे सेकंड रो को बुना था वैसे ही सेम बुनेंगे। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो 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 सीधे, स्टिच उल्टा। तो देखिए बारहवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू ट्वेल्व रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.